Hi guys, welcome to DIVA MANTRA. This is Divya, your host for this channel, and this is a reaction video. जैसे कि मैंने बोला था कि आज मेरा एक वीडियो आएगा एक जिसमें मैं कुछ बातें करूंगी संदीप माहेश्वरी जी से, क्योंकि उनके नाम को बहुत बुरी तरह किसी ने ख़राब कर दिया उनके एक शो में जाके। अब सोचा तो नहीं था कभी कि ये वीडियो बनाऊंगी, लेकिन हाँ एट द सेम टाइम मुझे ये उम्मीद नहीं थी अपने डेली व्लॉगर से कि वो इस तरह से संदीप माहेश्वरी जी के शो में जाके इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे जा करके झूठ बोल के उनकी इमेज को खराब करेगा। मिलती हूँ आपसे अपने एक छोटे से इंट्रो के बाद। नहीं किया है सब्सक्राइब अभी तक तो please do subscribe to Diva Mantra channel and I will see you in a while.
Oh, hi. It's me again. I missed you. You remember me, right?
तो ऑब्वियसली आप लोगों ने टाइटल पढ़ा होगा कि संदीप माहेश्वरी सर जी, आपसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी। यहाँ पे मेरी शिकायत संदीप माहेश्वरी जी से ज़्यादा नहीं है, लेकिन उनकी जानकारी के लिए या फिर उनके सब्सक्राइबर्स की जानकारी के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि एक महिला आज से करीब तीन महीने पहले उनके एक शो में गई थी, जहाँ पे बेसिकली हम सबको पता है कि संदीप माहेश्वरी जी मोटिवेशनल स्पीकर हैं और उनके वीडियोस मोनेटाइज्ड नहीं हैं और इनके उनके सब्सक्राइबर्स का मेरे को कुछ बताने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोग अच्छे से जानते हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ जाने का सिस्टम, कई लोग जो पूछ रहे थे कि कैसे जाना है, एक ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ता है और फिर आप वेटिंग में चले जाते हैं। जैसे ही आपकी वेटिंग क्लियर होती है आपके पास एक ईमेल आ जाता है that you are invited in his show. अब ये वेटिंग इतनी लंबी इतनी लंबी होती है कि आपको कभी दो महीना, कभी तीन महीना, कभी छः महीना वेट करना पड़ सकता है। तो इसलिए मेरा ये वीडियो यहाँ पर उनके लिए है कि आप प्लीज़, आप बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं, मैं भी आपसे बहुत इंस्पायर होती हूँ, बहुत सारी आपकी videos देखती हूँ मैं। लेकिन अभी रिसेंटली दो महीने पहले एक व्लॉगर आपके शो में गई थी और उसने आपको जो भी झूठ बताया उससे मैंने देखा कहीं ना कहीं नीचे सब्सक्राइबर्स जो थे आपके, जो वहाँ पे comment कर रहे थे, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गए। इस औरत का नाम आप सभी जानते हैं, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं, दो या चार महीने पहले की उनकी वीडियो देखिएगा, एम्पावर योर सेल्फ करके एक ऐसा कुछ है, पावर ऑफ एम्पावरमेंट, इस टाइप का एक वीडियो है, एम्पावर योर सेल्फ है आई गेस। उस वीडियो में 45 दिन के बच्चे के साथ ससुराल से निकाले जाने वाली कहानी सुनाने वाली एक महिला आपके शो में गई थी। तो मैं यहाँ पे संदीप जी से कहना चाहूँगी, जब भी आप इस तरह की वेटिंग लिस्ट आपकी क्रिएट होती है और आप देखते हैं कि इतने सारे लोग हैं, एक बार you know अगर किसी ने लिख दिया है कि वो एक यूट्यूबर है तो उसका बैकग्राउंड चेक कर लीजिए, उसका चैनल चेक कर लीजिए, बिकॉज इन्होंने आपके चैनल का सहारा लिया अपने झूठ को पकाने भुनाने के लिए और उसको और बड़ा करने के लिए। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। वो ये ऐसे कि इनके जब हस्बैंड की डेथ हुई थी, इनका बच्चा उस टाइम 45 डेज का था और बहुत ही ज़्यादा कंफर्म्ड है ये बात कि ये अपने ससुराल में अपने हस्बैंड की डेथ के बाद अपनी सास के साथ इन्होंने मार पिटाई की थी, जिसके कारण उसके बाद भी एक्चुअली उन लोगों ने उसको घर से नहीं निकाला था, लेकिन बोला था कि तुम चले जाओ, क्योंकि एक रस्म होती है कि लड़की को कुछ दिनों के लिए ससुराल भेजते हैं। जब ये वापस आना चाह रही थी तब वो लोग डेफिनेटली आनाकानी कर रहे होंगे, ये बात सच है, लेकिन फिर भी ये वापस गई क्योंकि तीन महीने बाद उन लोगों ने अपने बेटे की बरसी की थी। जिस बरसी में ये गई थी वो बरसी नवंबर में थी, जिस महीने में इसका बर्थडे आता है। और मैं संदीप जी को बताना चाहती हूँ कि अपने हस्बैंड की बरसी पे इस औरत ने सेलिब्रेशन किया था, अपने ज़्यादा इसने बहुत सारा खाना ऑर्डर किया था स्विगी से, इसने ओरियो बिस्किट भी ऑर्डर किया था और पता नहीं क्या क्या ऑर्डर किया था, पेस्ट्री वगैरह ऑर्डर की थी, जिस कारण से इसके ससुराल वालों ने इसे कहा था कि तुम इस घर से चली जाओ। इसने आपके शो में जाके स्टोरी बताई कि मुझे घर से निकाल दिया गया था। तो पहली चीज़ यहाँ पे ये है कि इसने मारपीट की थी, उसके बाद वो लोग घबरा गए थे। दूसरा, इसने अपना बर्थडे एक ऐसे टाइम पे सेलिब्रेट करने की कोशिश की जहाँ पे इसको नहीं करना चाहिए था, जहाँ पे दुख का माहौल था, कोई भी सेलिब्रेशन के मूड में नहीं था। अगर इसको करना था तो ये अकेले जाके कर सकती थी। तो मेरे ख्याल से अगर आप भी मोटिवेशनल स्पीकर हैं तो आप बिल्कुल भी किसी को ये एडवाइस नहीं करेंगे कि कहीं किसी के घर में किसी जवान बच्चे की डेथ हुई है और उसका कुछ अंतिम you know जो होती हैं चीज़ें की जा रही हैं, अंतिम जो रिवाज होते हैं वो किए जा रहे हैं, उस पर कोई बोले कि नहीं मेरा तो आज बर्थडे है, लो खाओ, हमने बाहर से मंगाया। तो I don't think so कि आप भी इस चीज़ को बोलोगे कि वो सही है। बरसी पे इसने जब अपने जन्मदिन का सेलिब्रेशन किया, उसके बाद इसके ससुराल वालों ने इसको बोला कि तुम जाओ, और ऑफिशियली ये अपने बच्चे के साथ उस दिन घर से निकली है। 45 दिन का बच्चा था ही नहीं क्योंकि बरसी ही तीन महीने के बाद थी। तो ये जो झूठी स्टोरी लोगों की सिंपैथी गेन करने के लिए बताती है, इसने आपके शो में भी ये वाली चीज़ें बताई। और इनफैक्ट इसने ये भी बोला कि मैं बीटेक पास थी, मेरे पास एक छोटा बच्चा था, तो मैं अपने लिए मेड की नौकरी देख रही थी। एग्जैक्टली वही बोलूंगी जो इसने आपके शो में बोला है सर, कि मैं अपने लिए मेड की नौकरी देख रही थी, फिर मैंने दो साल मेहनत करके दो फ्लैट खरीदे। अब मैंने देखा कि आपके सब्सक्राइबर्स के बड़े सारे सवाल थे कि दो फ्लैट कैसे खरीदे, क्या काम किया। कुछ लोगों ने लिखा कि मेड की नौकरी करके दो फ्लैट कैसे खरीद सकते हैं। तो उन सभी लोगों के सवालों का जवाब यह है कि दो फ्लैट जो हैं वो बीपीएल वाले फ्लैट्स हैं। बीपीएल मतलब है बिलो पॉवर्टी लाइन, मतलब गरीबी रेखा के नीचे जो लोग हैं उनके लिए जो सरकार घर बनाती है और जब वो नहीं बिकते तो ऑक्शन में दस लाख, बारह लाख में एक फ्लैट बेच दिया दिया जाता है। फ्लैट इसने खरीदा था आठ लाख, फिर थोड़े दिन बाद वो हो गया नौ लाख, अभी वो हो गया है दस लाख का। ऐसे करके इसने दो फ्लैट खरीदे हैं। वो कोई बहुत बड़े फ्लैट नहीं है, जैसे कि आपके सब्सक्राइबर्स कंफ्यूज घूम रहे हैं कि कैसे खरीदा, क्या काम करती हो, क्या मेहनत करती हो। मेहनत की बात करते हैं। इन्होंने कहा कि मैंने मेहनत किया। इन्होंने दो से तीन साल में सिर्फ और सिर्फ अपने ससुराल वालों को बहुत बुरी तरह से सोशल मीडिया पे ट्रोल किया है। ससुराल वालों को ही नहीं, इन्होंने अपने मायके वालों को भी ट्रोल किया है, अपने दोस्तों को भी ट्रोल किया। इनकी जिंदगी में बेसिकली कोई भी आज तक अच्छा इंसान आया ही नहीं है। तो जब ऐसी औरत संदीप माहेश्वरी जी के शो में जाके झूठ बोलती है तो वहां पे बैठे हुए लोग, मैं इतना ही बोलूंगी कि बहुत सारे लोग जो इनको सैल्यूट कर रहे हैं, एक बार इनके गाली गलौज का वीडियो देख लीजिएगा। इनके तीन साल का बच्चा माँ की, बहन की, सब तरह की गाली देता है। इनके घर में कीड़े बिलबिला रहे हैं, इनके घर में चूहे मरे पड़े हैं, इनका घर गंदगी का भंडार है। और उसके बाद ये लोगों के साथ आके गाली गलौज करती हैं, मोहल्ले वालों को धमकी देती हैं कि अगर तुम नौकरी में हो तो मैं तुम्हें वीडियो बना के सस्पेंड कर दूंगी। तो ये इनके सब्सक्राइबर्स की पसंद का कंटेंट है जिसको ये मेहनत बुलाती हैं, और इन्होंने माहेश्वरी जी के शो में जाकर के पूरा झूठ बोला है। आप कुछ लोग बोलेंगे तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? भाई प्रॉब्लम है, इन्होंने पूरे हरियाणा का नाक कटा दिया ये कह के कि हरियाणा में विडो को R A N D I बोला जाता है। मैं कभी मान ही नहीं सकती कि भाई कोई भी स्टेट इतना बुरा या इतने सारे बुरे लोग होंगे कि एक विडो को इतना खराब नाम देंगे, ठीक। और इन्होंने बीच में गुस्से में अपने चैनल का नाम भी यही रख लिया था, अपना नाम हटा के आर वर्ड पूरा लिख दिया था इन्होंने। इनके सब्सक्राइबर को इसी तरह का कंटेंट शायद पसंद है। उसके बाद जब ये संदीप माहेश्वरी जी के शो में गई और वहां से आई तो इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें की। संदीप सर ने इन्हें बोला कि आप क्यों घरों के पीछे भाग रहे हो, आप अपने बेटे का इंश्योरेंस लीजिए, क्योंकि इन्होंने अपने बेटे की बीमारी का भी वहां पे बात किया। वहां पे बात किया कि इनके बेटे को कुछ बीमारी है, तो उन्होंने यही बोला कि बीमारी कभी भी बड़ी हो सकती है, कुछ भी अनफोर्सीन हो सकता है, तो आपको इंश्योरेंस लेके रखना चाहिए, क्योंकि ऑल ऑफ अ सडन अगर कुछ हो जाए और इंश्योरेंस आपके पास है तो आप कैशलेस ट्रीटमेंट भी करा सकते हैं। मतलब के पास कैश नहीं है तो आप जाके इंश्योरेंस का कार्ड दिखा के अपने बच्चे को या अपने घर के पेशेंट को वहां पे एडमिट कर सकते हो। तो उन्होंने बहुत अच्छी सलाह दी थी जो इसने नहीं मानी। हालांकि ये वापस लौट के आई, इसने वीडियो बनाए, इसने संदीप माहेश्वरी सर जी का टैग लगाया, सब कुछ किया, लेकिन थोड़े दिन बोली कि अब मैं घर नहीं लूंगी, मुझे सुख बता दिया, मैं बहुत मोटिवेट हुई हूँ, लेकिन अभी इसका फिर से वही गाना चालू हो गया है। इन्होंने संदीप माहेश्वरी जी की नाक इस तरह से कटाई है कि कहीं ना कहीं इन उनकी तो कोई गलती नहीं है, उनको कुछ नहीं पता है इसके बारे में, और उनकी वेटिंग लिस्ट जैसे मैंने बोला बहुत लंबी चौड़ी होती है, लेकिन इन्होंने जाके उनकी इमेज को बहुत बुरी तरह से ख़राब किया है, क्योंकि जो इनको जानते हैं उनको ये हजम नहीं हो रहा कि उनके शो में चली कैसे गई और उन्होंने इनसे बिना कुछ बैकग्राउंड चेक किए हुए इनको मोटिवेट किया। ऑब्वियसली वो उनका काम है, वो करेंगे, उसमें हम लोग उनको रोक नहीं सकते गाइस। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे उनके ऊपर भी थोड़ा सा खराब फील होता है कि यार मतलब एक इतना इंसान जो इतनी मेहनत कर रहा है, जिसने चैनल को मोनेटाइज ही नहीं किया, तुमने उसको भी नहीं छोड़ा, उसको भी नहीं छोड़ा। रिसेंटली अपने पिताजी की भयानक घनघोर बेइज्जती की है लाइव करके। लाइव करके हमेशा बड़े बुजुर्गों को ये बेइज्जत करती है, इसकी आदत है, आज की नहीं पुरानी आदत है, इसके पहले अपने सास ससुर को भी कर चुकी है। जब उन लोगों को प्रोवोक कर देती है, उसके बाद इसका कैमरा ऑन होता है, उसके बाद इसका लाइव चालू होता है और इसके सब्सक्राइबर वंस अगेन इतने महान है कि उनको यही क्रिंज पसंद है ना। वो ये कभी सोचने की कोशिश करते हैं कि इसके पहले क्या हुआ होगा या इसके बाद क्या हुआ होगा, या अगला अगर कोई बुजुर्ग गाली दे रहा है तो क्या उसको सोशल मीडिया पे डीफेम करना चाहिए ये बोल के कि मुझे शराबी पसंद नहीं है। अपने पिताजी के लिए रबड़ी रोना, रबड़ी मैं बोल रही हूँ because I don't want to say that word, रबड़ी रोना कर रहे हैं, रबड़ी रोना कर रहे हैं, लेकर जाओ, परेशान करके रखा है मुझे। अरे तुम गई थी, तुम संदीप माहेश्वरी जी के शो में गई थी, तुम तुम उनके शो में ना बाहर खड़े होने लायक की भी लायक ही नहीं रखती हो। मुझे तकलीफ ये है कि मैं संदीप माहेश्वरी जी से ये बोलना चाहती हूँ कि प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के एक विनम्र निवेदन है कि आपके शो में जाने के लिए लोग छः छः महीना, सात सात महीना वेट करते हैं। आप इतनी मेहनत करते हैं कि आप अपने चैनल को बिना मोनेटाइज किए हुए इतने बढ़िया तरीके से लोगों को मोटिवेट करते हैं, तो इसके जैसे लोगों को बाई हुक और क्रूक आप चाहे नई पॉलिसी सेट करें या बैकग्राउंड चेक करें, प्लीज़ ऐसा कुछ करिए ताकि ये वो एक इंसान की सीट ना ले पाए जो उस दिन अगर आपसे मोटिवेट होके आया होता तो उसकी आज जिंदगी बदल गई होती। लेकिन इसकी लाइफ में कुछ नहीं बदला है, इसे फिर से नए घर लेने हैं, इसने फिर से वही गंदगी दिखाई है। ये बिल्कुल ही मतलब ऐसी लेडी है कि ये किसी के आसपास रहे तो आस पड़ोस वाले बहुत डरते हैं। और उस चीज़ का एक बहुत ही बड़ा प्रूफ अभी सामने आया है जो मैंने शॉर्ट वीडियो में डाला है कि इनके घर से निकल रहे हैं बड़े बड़े कीड़े। आ, दादी की आवाज़ सुनी आपने? बोल रही है ट्रंक में जिसमें कपड़े थे और मरे हुए तीन चूहों की लाश निकली थी, उसमें बड़े बड़े कीड़े भी थे। इतनी अच्छी हैं इनके सब्सक्राइबर्स को बाय the way ये बहुत पसंद है। उनके हिसाब से मेहनत की डेफिनेशन है घर में कीड़े डालो, लोगों को बदनाम करो, रोना गाना मचाओ, बच्चे को गाली सिखाओ, कोई कुछ बोले तो उसको बोलो हम तुम्हें सस्पेंड करा देंगे। जैसे ही कोई कुछ इनको आ, मतलब इनको किसी की बात पसंद ना आए तो इनका कैमरा तुरंत ऑन हो के लाइव चालू हो जाए। मतलब लोगों को बेसिकली डरा के रखो कि अगर तुमने कुछ बोला तो हम तुम्हें सोशल मीडिया पे बहुत बुरी तरह से बदनाम करेंगे, वीडियो बना के डाल देंगे। कल इनके यहाँ, हमारे यहाँ से एक सब्सक्राइबर गई थी जो एक सोशल वर्कर हैं, एक्स पॉलिटिशियन हैं और उन, उनका यही सब काम है, वो यही सब काम करती हैं।
समाज सुधारक भी हैं, खुद का बिजनेस भी है। उनके लिए इन्होंने काफ़ी अप शब्दों का इस्तेमाल किया। उनके लिए पीसीआर वैन बुला ली, पुलिस बुला ली कि मेरे घर आ गई, जबकि उन्होंने कुछ भी इनसे उल्टा नहीं बोला था, सिर्फ यही बोला था कि सफाई रखो। लेकिन इन्हें ऐसा लगा कि शायद अब तो मेरा कंटेंट खत्म हो जाएगा अगर मैं सफाई रखूंगी। इन्होंने पुलिस की वैन बुला ली। जब वो पुलिस की वैन से भी नहीं डरी तो इन्हें तो पता नहीं था वैसे कि वो पुलिस की वैन से डरी नहीं, इन्हें लगा कि काफ़ी डर गई। इन्होंने अपनी तरफ से अज्यूम करके बोला कि उन्होंने सॉरी बोल दिया है और हमने तो उनके लिए पुलिस की वैन बुला दी थी क्योंकि लोग हमको तंग कर रहे हैं, वो हमारे घर में आके कुछ भी कर सकते हैं। नीचे इनके सब्सक्राइबर्स का comment था कि तुमने बताया था कि तुम्हारे घर में सोना रखा है तो तुम्हारे घर में लोग आएंगे। सुनिए, पचास साठ हजार रुपए का सोना चुराने कोई नहीं जाता किसी के घर। थोड़ा सोच समझ के बोला करिए, because you never know, अगर केस चला और सच में चला तो नीचे आपके comment में आप भी लपेटे में आ सकते हैं, क्योंकि आप बिना जाने बिना कुछ इंफॉर्मेशन के इस लेडी की गलत इंफॉर्मेशन पे अगर किसी चीज़ को सच बोल के किसी को चोर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। बिल्कुल, लेकिन थोड़ा सोच समझ के, सोच समझ के, क्योंकि अगर आपको नहीं पता, इन्हीं के सब्सक्राइबर से कह रही हूँ, साइक्लोन जी के, अगर आपको नहीं पता है सब्सक्राइबर्स, प्यारे सब्सक्राइबर्स, कि ये कितने ज़्यादा बुरी तरह से कीचड़ में फंस चुकी हैं, ये दलदल में फंस चुकी हैं, और दलदल और कुछ नहीं, इन्हीं के वीडियो का दलदल है, ठीक, उसमें फंस चुकी हैं, आप लोग इन्हें बाहर नहीं खींच सकते। ये हर रोज एक कदम आगे बढ़ती हैं उस दलदल में, और गहरे में जाती हैं, और गहरे में जाती हैं। कब तक? कभी ना कभी पहुंचेंगी इतनी गहराई में कि दिखना भी बंद हो जाएंगी। तो इसलिए अगर आप लोग बाहर से खड़े होकर दूर से चिल्ला रहे हैं तुम बड़ी स्ट्रांग हो, तुम बड़ी स्ट्रांग हो, डूब रहा मत, कोई नहीं बचा सकता इनको डूबने से। इन्होंने तो संदीप माहेश्वरी सर का भी नाम इस्तेमाल कर लिया, लेकिन उनसे मोटिवेट बिल्कुल नहीं हुई। तो संदीप माहेश्वरी सर से मेरा ये बहुत ही हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है कि आपके मोटिवेशनल जो शोज होते हैं या जो भी videos होते हैं बहुत ही वैल्यूएबल है, लोगों की लाइफ में बहुत वैल्यू ऐड करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपके लाइफ में एक ऐसी औरत पहुंच गई जिसने हंड्रेड परसेंट झूठ बोला है। उसने अपने ससुराल वालों को बहुत बुरी तरह से दो साल ट्रोल किया और वो आपके शो में भी सिर्फ उन्हीं लोगों को नीचा दिखाने गई थी। पैंतालीस दिन का बच्चा इसका तब था जिस दिन इसके हस्बैंड की डेथ हुई थी और उस वक्त वो ससुराल में थी। ससुराल वालों ने इसको काफ़ी रोका, लेकिन एक रस्म के तहत इसको अपने मायके भेजा गया था, जो इसने बिल्कुल बात अपने मुंह से कबूली है। उसके बाद उन, उनके घर में एक और लड़का था, उन्हें शादी करनी थी, जिसके ऊपर इसने बहुत ही गंदा आरोप करके केस डाल रखा है, आर ए पी ई वाला केस। तो उन लोगों ने घबरा के इसको घर से बोला कि अब तुम वहीं रह जाओ। तो ये जब बरसी में जाती है उसके बाद ये वहाँ पे अपना बर्थडे का सेलिब्रेशन करने की कोशिश करती है। तब ऑफिशियली इसको तीन महीने के बच्चे के साथ उन लोग बोलते हैं कि तुम चले जाओ घर से, क्योंकि अगर तुम यहाँ पे रहोगी तो तुम्हारे और तुम्हारी सास में से किसी को कुछ हो जाएगा। और उन्होंने ये बात सिर्फ़ इसलिए बोली थी क्योंकि जिस दिन इनके लड़के की डेथ हुई थी थर्टींथ डे पे इसने अपनी सास के साथ मारपीट की थी। मैं बिल्कुल नहीं मानती कि हर वक्त एक नारी ही अबला हो सकती है और इन्हें देख के तो बिल्कुल नहीं लगता कि किसी भी एंगल से अबला है, क्योंकि ये किसी का भी तबला कभी भी बजा देती हैं। अभी थोड़े दिन पहले इन्होंने अपने पापा का तबला भी बजाया है, बहुत अच्छे से लाइव करके उनको उनको इंसल्ट किया है। ये बेसिकली समाज को ये सिखा रही है कि सीनियर सिटीजन हो या कुछ भी हो, अगर आपको डांट दें, आपके खुद के माँ बाप हो तो वीडियो बना के तुरंत सोशल मीडिया पे डाल दो ताकि दस लोग उन्हें गाली बकें। दस अनजान लोग जिनका एक नए पैसे का कंट्रीब्यूशन इनके फादर की लाइफ में नहीं है, इनके फादर ने जो इनके लिए किया उसमें नहीं है, सिर्फ़ वो क्या कर रहे हैं, फ्री की सिंपैथी बांटने वाले लोग हैं, वो इनको देखते हैं और दूसरे के घर को जलते हुए देख के उन लोग को मजा आता है। ये वो लोग हैं जो इनके सब्सक्राइबर हैं। तो मैं यही बोलूँगी संदीप जी से कि प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस औरत ने बहुत कंफ्यूज किया है, आपके सब्सक्राइबर्स आज तक नहीं समझ पा रहे हैं कि कैसे दो महीने में, कैसे दो साल में इन्होंने मेहनत करके फ्लैट ले लिया। तो पहली चीज़, वो फ्लैट जो है वो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले लोगों के लिए बने हुए फ्लैट थे, जिसको ऑक्शन में गवर्नमेंट दस लाख आठ लाख ऐसे निकाल देती है, जिस ऑक्शन में आपकी जो बोली लग गई वो घर आपको दे दिया जाता है। तो वैसे इन्होंने दो फ्लैट खरीदे हैं और इनके चैनल पे सिर्फ और सिर्फ गंदगी, सिर्फ और सिर्फ ट्रोलिंग है, अपने आसपास के लोगों की ट्रोलिंग, अपने सारे रिश्तेदारों की ट्रोलिंग, अपने दोस्तों की ट्रोलिंग, फेलो यूट्यूबर्स की ट्रोलिंग, ससुराल वालों की ट्रोलिंग। ऐसा कोई नहीं है इनके लाइफ में आज तक जो इन, इनकी बातों से खुश होता हो या इनके साथ रहना चाहता हो। इन्होंने रिसेंटली अपनी माँ को बीमार कर दिया, इतने गंदे घर में उनको रखा हुआ था, इनके पापा इनके पास आते ही बीमार हो जाते हैं, बाकी भाइयों के पास रहते हैं तो बिल्कुल ठीक रहते हैं, दारू वारू नहीं पीते। तो आप समझ सकते हैं कि इनका जो इम्पैक्ट है या जो इनका ऑरा है कितना ज़बरदस्त है। और इसके अलावा एक चीज़ और मेरे दिमाग में आ रही थी, हाँ, संदीप माहेश्वरी सर जी को ये भी बोलूँ, बोलूँगी कि इस औरत ने लाइव में आके सोशल मीडिया पे, वाईटी पे मंदिर तोड़ा है और गंदी गंदी गालियाँ दी हैं मुझे मुझे, ठीक है। और जब ये आपके नाम का सहारा लेके महान बनती है तो बहुत अजीब फील होता है कि तुम एक ऐसे इंसान का जो लोगों को सिर्फ महज मोटिवेट कर रहा है उसका नाम क्यों खराब कर रहे हो। आपको कोई नहीं बचा सकता। आप किसी का भी नाम ले लें, आप किसी भी बड़े यूट्यूबर का नाम ले लें, आप रॉयल सोल्जर का नाम लेती हैं, रॉयल सोल्जर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं तो जो काम कर रही हूँ ना वो समझ लीजिए ये लेवल का है, वो भी यही काम बहुत बड़े लेवल पर कर रहा है, ठीक। तो ही ऑलवेज अप्रिशिएट मी। तो बड़े यूट्यूबर्स का नाम लेकर के अपनी इमेज को महान दिखाने की कोशिश मत किया करिए, जो कर रही हैं खुद करिए।
संदीप माहेश्वरी जी को छोड़िए, रॉयल सोल्जर जी को छोड़िए, उन लोग बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, सिर्फ अकेले जो गंदा काम कर रही हैं वो आप कर रही हैं। और हर बड़े यूट्यूबर को नहीं पता होता कि आपके चैनल पे क्या क्या है और क्यों क्यों है और किस टाइम पे आपने क्या क्या किया है, ठीक। तो आपके ऊपर जो भी एक्शन होगा वो तो होगा ही, क्योंकि मंदिर तोड़ना कोई माफ़ी नहीं होती है उसकी। और आपने तो खुद बोला है अपने, you know, हमने वो सारे ही प्रूफ दे दिए शाकुर जी को। आज रात में लाइव भी आऊँगी, आप लोग ज्वाइन करिएगा। आज मैंने एक वीडियो भी डाला है कैसे इनके पड़ोस के लोग बहुत परेशान हैं इनसे। इन्होंने कल झूठ बोला था अपनी लाइव में कि सारे पड़ोसी, सारे रेजिडेंट बोलना था, लेकिन बोला था, बट इन्होंने बोला सारे रेजिडेंट, रेज, रेजिडेंस, सारे रेजिडेंट्स हमारे साथ हैं। कोई भी रेजिडेंस आपके साथ नहीं है, ना ही कोई भी रेजिडेंट आपके साथ है। तो और बाकी एक औरत जो कहती कि मैं बीटेक पास हूँ, बच्चे के कारण मैंने नौकरी नहीं की, उसको मैं इतना बताना चाहूँगी कि एक बीटेक पास को अगर ये बोलना ना आए कि कैपेसिटर्स क्या होते हैं या कैपेसिटर्स बोला जाता है तो उसको कैपेसिटर्स का नॉलेज क्या खाक ही होगा। पहले बोलना तो सीख लो, खुद को बीटेक बुलाते हो, पता नहीं अच्छे कॉलेज से ही किया है तुमने शायद बीटेक, है ना, एक बार डिग्री विग्री दिखाई थी बैठ के, उस कॉलेज का नाम ना डुबाओ, वो बहुत अच्छा कॉलेज माना जाता है, तो आपने उस कॉलेज का भी नाम डुबा ही रखा है। बाकी मेरा आज का ये वीडियो इतना ही। अगर वहाँ इनकी कॉलोनी से कोई मेरा वीडियो देखता है तो प्लीज़ आज रात को 10 बजे मैं लाइव कर रही हूँ, ज्वाइन कर लो और बताओ क्या करती है, क्योंकि इनके पड़ोसियों ने ये तक बताया है कि इन्होंने अपने बच्चे को पॉटी ट्रेनिंग नहीं दे रखी है, वो बेचारा रोड पे चलता है तो वो पॉटी करता जाता है, पूरे मोहल्ले में पॉटी फैली रहती है इनके बच्चे की, जबकि इनका बच्चा बताना जानता है कि पॉटी आई है। हम्म मैडम काहे करती हो ऐसा, कभी सुधरोगी कि नहीं सुधरोगी? अगर सुधरने का मन हो तो लाइव आना, हम लोग तुम्हारी लाइफ पे नहीं आएंगे, हम अपने सब्सक्राइबर्स को वहां नहीं भेजेंगे जहां पे कीड़े लगे हों, है ना, वीडियोस के अंदर कीड़े बिलबिला रहे हों। आप आ जाइए, हमारा चैनल साफ सुथरा है, आ जाइए। हमारे चैनल पे आने वाले सब्सक्राइबर्स को सफाई पसंद है, वो आपके चैनल पे नहीं जाएंगे। आपके चैनल पे मरे हुए चूहे हैं, आपके चैनल पे कीड़े हैं, आपके चैनल पे गाली गलौज है, आपके चैनल पे भयानक ट्रोलिंग है अपने ही घर वालों की, आपके चैनल पे आप अपने पिताजी को गाली बकती हैं। हमारे सब्सक्राइबर्स को हम इतनी गंदी जगह बिल्कुल भी जाने के लिए नहीं देंगे, मना करेंगे। आप आ जाइए, साफ जगह है, लेकिन हाँ आके हमारे चैनल को गंदा नहीं करना। बात जो करनी है ना डायरेक्ट बात करो और हम लोग के सवाल का जवाब हमारे यहाँ आके दो, अपने यहाँ हमें मत बुलाओ, हम नहीं जा रहे, तुम्हें नहीं आता ना स्ट्रीम यार्ड करना, हमें आता, हम करेंगे, आ जाओ।
आओ आओ, आ जाओ। गाइज मेरा आज का ये वीडियो इतना ही, बहुत ही जल्दी मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। एंड संदीप माहेश्वरी सर जी को ये यही बोलूँगी कि इस वीडियो के लिए सॉरी, बट आपको बताना बहुत ज़रूरी था क्योंकि आपका नाम बहुत गलत इंसान यूज़ करके उसको ख़राब कर रहा है, जो आपने बहुत ही मेहनत से और बहुत ही जिसको कहते हैं ना बिना किसी उम्मीद के सिर्फ लोगों को मोटिवेट करने के लिए जो आपने चैनल खड़ा किया है, वो बहुत ही बड़ी बात होती है। ये आपके नाम को बहुत ख़राब कर रही है, बहुत ख़राब कर रही है। We all love you Sandeep Maheshwari sir ji, we all love you, we love the way you motivate people, but आप इसको मोटिवेट नहीं कर सकते। ये मोटिवेट किसी से नहीं होती, ये बहुत अजीब तरह की सोच रखने वाली एक महिला है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ और आज रात को लाइव दस बजे। तब तक के लिए take care, stay blessed and live आने से पहले इस वीडियो में अच्छे सा व्यूज दे देना और लाइक करना मत भूलना। लाइक करना आप लोग भूल जाते हो, वही बात कृपा बस वहीं से अटक जाती है हमारी, ठीक है, ठीक है, समझ। <laughs> Take care guys, bye bye. मैं बनाऊंगी, मैं मेकअप का वीडियो भी बनाऊंगी, मैं जल्दी बनाऊंगी, मैं बनाऊंगी, मैं बनाऊंगी। Bye, take care, love you.
I can see you from behind. You can hear me in your mind.